नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके ही अपने YouTube channel free education में। दोस्तों, भारत में वर्तमान में kaun kya hai, current affairs का काफ़ी ज़्यादा ट्रेंडिंग टॉपिक होता है। आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, इस टॉपिक से दो से तीन क्वेश्चन हर एग्जाम में पूछे ही जाते हैं। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम वर्तमान में kaun kya hai और हाल फिलहाल जितनी भी नई नियुक्तियां हुई हैं इस टॉपिक से बनने वाले सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे। और दोस्तों, सभी क्वेश्चन को हम बिल्कुल डिटेल में विथ एक्स्ट्रा फैक्ट के साथ में डिस्कस करेंगे। तो चलिए दोस्तों, शुरुआत कर लेते हैं नंबर फर्स्ट क्वेश्चन से। और पहला हमारा क्वेश्चन है, देश के नए मुख्य आर्थिक सलाहकार के रूप में किसने पदभार ग्रहण किया है? दोस्तों, देश के नए मुख्य आर्थिक सलाहकार जो हैं ये बन गए हैं डॉक्टर वी अनंत नागेश्वरन। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही हो जाएगा। दोस्तों, हाल ही में अर्थशास्त्री डॉक्टर वी अनंत नागेश्वरन ने देश के नए मुख्य आर्थिक सलाहकार के रूप में पदभार ग्रहण किया है। और दोस्तों, इन्होंने किसको रिप्लेस किया है? तो इन्होंने के वी सुब्रमण्यम का स्थान लिया है। नेक्स्ट वन की हम बात करेंगे। और दोस्तों, नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, हाल ही में सेबी की पहली महिला अध्यक्ष कौन बनी है? दोस्तों, हाल ही में सेबी की पहली महिला अध्यक्ष जो हैं ये माधवी माधवीपुरी बुच बनी हैं। तो इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन सही हो जाएगा। दोस्तों, इस क्वेश्चन के बारे में यदि डिटेल की बात करें तो दोस्तों माधवीपुरी बुच ने अजय त्यागी का स्थान लिया है, ठीक है। और दोस्तों, यहाँ पर बात हुई है सेबी की, तो सेबी का फुल फॉर्म क्या होता है? Security and exchange board of India. दोस्तों, इसको हम हिंदी में कहते हैं भारतीय प्रतिभूति और विनिमय बोर्ड। इसकी स्थापना उन्नीस सौ बानवे में की गई थी। हेडक्वार्टर इसका मुंबई में है। और प्रेजेंट टाइम पे इसकी नई चेयरमैन कौन बन गई हैं? तो माधवीपुरी बुच बन गई हैं। और दोस्तों, यदि हम बात करें कि सेबी का प्रमुख कार्य क्या होता है, दोस्तों जितने भी शेयर मार्केट होते हैं, ठीक है, उनमें जो इन्वेस्टर होते हैं, जो निवेशक होते हैं, तो उनके हितों की रक्षा करना। इसके साथ में शेयर मार्केट के जितने भी रूल्स एंड रेगुलेशन हैं सभी पर कौन कंट्रोल करता है? तो सभी पर सेबी कंट्रोल करता है। नेक्स्ट वन की हम बात करेंगे। और दोस्तों, नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, राष्ट्रीय सुरक्षा गार्ड के नए महानिदेशक कौन बन गए हैं? दोस्तों, राष्ट्रीय सुरक्षा गार्ड यानी कि एनएसजी, और एनएसजी के नए महानिदेशक यानी कि डीजी डायरेक्टर जनरल बन गए हैं M A Ganapati. D option सही हो जाएगा। दोस्तों, यहाँ पर बात हुई है एनएसजी की, तो एनएसजी के बारे में हम जान लेते हैं। इसका फुल फॉर्म होता है नेशनल सिक्योरिटी गार्ड, हिंदी में इसको राष्ट्रीय सुरक्षा गार्ड कहते हैं। स्थापना उन्नीस सौ छियासी में की गई थी और इसका जो हेडक्वार्टर है न्यू दिल्ली में है। और दोस्तों, एनएसजी जो है ये देश में आतंकवादी विरोधी गतिविधियों से निपटने का कार्य करता है। दोस्तों, हम बिल्कुल डिटेल में विथ एक्स्ट्रा फैक्ट के साथ में हमेशा हर क्वेश्चन को डिस्कस करते हैं। और दोस्तों आपके लिए एक अपडेट है, अपडेट ये है कि हमारी Current Affairs की ई बुक लॉन्च हो गई है, ठीक है, पूरे साल की। और अभी तक जब तक आप ये वीडियो देख रहे हैं तब तक आपको अपडेट ई बुक मिल जाएगी। इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक मिल जाएगा। टॉपिक वाइज Current Affairs और अन्य एमसीक्यू और बिल्कुल डिटेल एमसीक्यू आपको इस ई बुक के अंदर मिलेंगे। जिस प्रकार से मेरे पढ़ाने का फॉर्मेट है उसी प्रकार से मैंने कंटेंट को इस ई बुक के अंदर ऐड किया है। यदि आप चाहें तो हमारी इस ई बुक को डाउनलोड कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो चलिए दोस्तों नेक्स्ट वन की हम बात कर लेते हैं। और नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, रेलवे बोर्ड के नए चेयरमैन और सीईओ कौन बने हैं? दोस्तों रेलवे बोर्ड के न्यू चेयरमैन और सीईओ जो हैं ये बन गए हैं विनय कुमार त्रिपाठी, ठीक है, इनको वी के त्रिपाठी भी कहा जाता है शॉर्ट में। और दोस्तों इन्होंने किसको रिप्लेस किया है, तो इन्होंने सुनीत शर्मा का स्थान लिया है। ये तो हमने बात करी है रेलवे बोर्ड के नए चेयरमैन और सीईओ की। यदि मैं आपसे बात करूं कि रेल वर्तमान में हमारे केंद्रीय रेल मंत्री कौन है, तो अश्विनी वैष्णव जो हैं ये वर्तमान में हमारे केंद्रीय रेल मंत्री हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन दोस्तों, ओएनजीसी की पहली महिला चेयरमैन और मैनेजिंग डायरेक्टर कौन बनी है? दोस्तों ओएनजीसी और इसकी पहली महिला चेयरमैन और मैनेजिंग डायरेक्टर यानी कि सीएमडी बन गई हैं अलका मित्तल। सी ऑप्शन सही हो जाएगा। दोस्तों ओएनजीसी आपके माइंड में तुरंत क्लिक करना चाहिए कि इसका फुल फॉर्म क्या होता है, तो oil and natural gas corporation इसका फुल फॉर्म होता है। इसकी स्थापना 1956 में की गई थी, हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के पहले राष्ट्रीय समुद्री सुरक्षा समन्वयक कौन बने हैं? दोस्तों ये क्वेश्चन जो है ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्योंकि राष्ट्रीय समुद्री सुरक्षा समन्वयक का पद हाल ही में सरकार के द्वारा बनाया गया है, ठीक है। और भारत के पहले राष्ट्रीय समुद्री सुरक्षा समन्वयक जो हैं ये कौन बने हैं? जी अशोक कुमार बने हैं। दोस्तों इस क्वेश्चन के बारे में डिटेल को हम कवर कर लेते हैं। दोस्तों पूर्व नौसेना के उप प्रमुख हैं जी अशोक कुमार और इनको सरकार द्वारा भारत का पहला राष्ट्रीय समुद्री सुरक्षा समन्वयक बनाया गया है, ठीक है। राष्ट्रीय समुद्री सुरक्षा समन्वयक इसको शॉर्ट में एनएमएससी कहा जाएगा। और दोस्तों एनएमएससी जो है ये राष्ट्रीय सुरक्षा परिषद सचिवालय के साथ में समन्वय स्थापित करेगा। इसके अलावा जो एनएमएससी है इसका मुख्य कार्य क्या होगा, तो भारतीय नौसेना, तटरक्षक बल, तटीय और समुद्री सुरक्षा में उलझी सुरक्षा एजेंसियों और तेरह तटीय राज्यों और केंद्र शासित प्रदेश के बीच में समन्वय स्थापित करेगा एनएमएससी। और इसको क्या कहा जाएगा, तो राष्ट्रीय समुद्री सुरक्षा समन्वयक कहा जाएगा। और कौन बने हैं पहले हमारे देश के, तो ये बने हैं जी अशोक कुमार, याद रखेंगे। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है दोस्तों, ओपेक के नए महासचिव कौन बने हैं? दोस्तों ओपेक के जो नए महासचिव हैं ये हैतम अल-घिस बने हैं।
ए ऑप्शन सही हो जाएगा। दोस्तों डिटेल की यदि हम बात करें तो हैथम अल घिस ने मोहम्मद बरकिंडो का स्थान लिया है। अब दोस्तों ओपेक की यहाँ पर बात हुई है, फुल फॉर्म क्या होता है? तो organisation of the petroleum exporting country, Hindi में पेट्रोलियम निर्यातक देशों का संगठन इसको हम कहते हैं। स्थापना 1960 में की गई थी। हेडक्वार्टर ऑस्ट्रिया के वियना में है। इसके सदस्य देश तेरह हैं और नए महासचिव कौन बने हैं? तो हैथम अल घिस बने हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन दोस्तों, केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड यानी कि सीबीएसई और सीबीएसई के न्यू चेयरमैन कौन बने हैं? दोस्तों सीबीएसई के न्यू चेयरमैन बने हैं विनीत जोशी। ए ऑप्शन सही हो जाएगा। इंपॉर्टेंट फैक्टों को हम डिस्कस कर लेते हैं। दोस्तों विनीत जोशी, इन्होंने मनोज आहूजा का स्थान लिया है। सीबीएसई फुल फॉर्म होता है central board of secondary education, केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड हिंदी में कहते हैं। स्थापना उन्नीस सौ उनतीस में, हेडक्वार्टर नई दिल्ली में, नए चेयरमैन बन गए हैं विनीत जोशी। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, भारत के नए महालेखा नियंत्रक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? दोस्तों महालेखा नियंत्रक यानी कि सीजीए, और देश के नए सीजीए जो हैं ये कौन बनी है? सोनाली सिंह बनी है। डी ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। और देखिए दोस्तों सीजीए यानी कि महालेखा नियंत्रक, और इसको क्या कहा जाता है? तो इसको कंट्रोलर जनरल ऑफ अकाउंट कहा जाता है, ठीक है। इसी प्रकार से क्या होता है दोस्तों, इसी प्रकार से एक और पद होता है हमारे देश में सी ए जी कैग, इसको हम शॉर्ट में कहते हैं, और ये होता है कंट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल, ठीक है। तो अभी हमने देखा सीजीए, और सीजीए कौन बनी है? सोनाली सिंह। अब हम बात करेंगे कैग की। तो नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, भारत के नए नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक यानी कि सी ए जी कैग कौन बनाए गए हैं? दोस्तों देश के जो नए कैग हैं ये बने हैं गिरीश चंद्र मुर्मू। कौन बने हैं? गिरीश चंद्र मुर्मू। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही हो जाएगा। देखिए दोस्तों गिरीश चंद्र मुर्मू की यदि हम बात करें तो ये जम्मू एंड कश्मीर के प्रथम और पूर्व उपराज्यपाल थे, ठीक है। अब ये जम्मू कश्मीर के उपराज्यपाल नहीं हैं, अब ये हमारे देश के कैग बन गए हैं, ठीक है। और इन्होंने कैग पद के लिए किसको रिप्लेस किया है? तो राजीव महर्षि को रिप्लेस किया है। और ये हमारे देश के कौन से नंबर के कैग बने हैं दोस्तों? ये चौदहवें नंबर के कैग बने हैं, ठीक है। यदि हम बात करें कैग की नियुक्ति का प्रावधान भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में किया गया है? तो अनुच्छेद 148 में किया गया है। और दोस्तों जो कैग की नियुक्ति है ये किसके द्वारा की जाती है? तो प्रेसिडेंट साहब यानी कि राष्ट्रपति साहब के द्वारा की जाती है। और जो कैग हैं इनका वेतन कितना होता है? तो दो दशमलव पाँच यानी कि ढाई लाख रुपए कैग का वेतन होता है। और भारत के प्रथम कैग कौन बनाए गए थे दोस्तों? वी नरहरि राव, ठीक है। वी नरहरि राव जो हैं ये भारत के पहले कैग बनाए गए थे। दोस्तों मैं एडिशनल इन्फॉर्मेशन क्यों देता हूं? क्योंकि आपके एग्जाम में कुछ भी क्वेश्चन बन सकता है, ठीक है। और जो भी इंपॉर्टेंट फैक्ट हैं यदि आप उनका रिवीजन कर लें तो वो फैक्ट आपको लंबे समय तक याद रहेंगे। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, भारतीय तटरक्षक यानी कि आईसीजी के नए महानिदेशक कौन बने हैं? दोस्तों भारतीय तटरक्षक यानी कि आईसीजी और इसके जो न्यू डीजी हैं वो वीरेंद्र सिंह पठानिया बने हैं। डी ऑप्शन सही हो जाएगा। और ये कौन से नंबर के महानिदेशक बने हैं आईसीजी के? तो ये चौबीसवें नंबर के महानिदेशक बने हैं, ठीक है। नेक्स्ट वन की हम बात कर लेते हैं और नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है वन वन अनुसंधान संगठन की नई निदेशक कौन बनी है? दोस्तों वन अनुसंधान संगठन और इसकी नई निदेशक जो हैं ये रेणु सिंह बनी है। कौन? रेणु सिंह बनी है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है सोमनाथ मंदिर ट्रस्ट के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? ये क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो सकता है आपके लिए। तो सोमनाथ मंदिर ट्रस्ट और इसके नए अध्यक्ष खुद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी बने हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन दोस्तों, भारत के नए मुख्य सांख्यिकीविद कौन नियुक्त हुए हैं? दोस्तों भारत के नए मुख्य सांख्यिकीविद जो हैं ये बने हैं डॉक्टर जीपी सामंत। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन दोस्तों, मणिपुर के नए मुख्यमंत्री कौन बने हैं? दोस्तों मणिपुर के जो न्यू चीफ मिनिस्टर हैं वो बने हैं एन बीरेन सिंह। ए ऑप्शन सही हो जाएगा। दोस्तों यदि हम बात करें एन बीरेन सिंह की तो ये मणिपुर के फिर से मुख्यमंत्री बन गए हैं। मणिपुर की बात हुई है, यहाँ की कैपिटल इम्फॉल है। न्यू सीएम बने हैं एन बीरेन सिंह, ये बीजेपी पार्टी से बने हैं और यहाँ के गवर्नर हैं लो गणेशन। और दोस्तों मणिपुर में लोकसभा सीटों की संख्या कितनी है? दो है। राज्यसभा सीटों की संख्या कितनी है? एक। और यहाँ पर विधानसभा सीटों की संख्या कितनी है? तो साठ है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है टाटा कंसल्टेंसी सर्विसेज यानी कि टीसीएस और टीसीएस के नए एमडी एंड सीईओ कौन बने हैं? दोस्तों टीसीएस कंपनी का नाम आपने जरूर सुना होगा, इसका फुल फॉर्म होता है टाटा कंसल्टेंसी सर्विसेज और ये भारत की सबसे बड़ी सॉफ्टवेयर सेवा कंपनियों में से एक है। यदि हम बात करें इसकी स्थापना कब की गई थी तो उन्नीस सौ अड़सठ में, और इसका हेडक्वार्टर जो है ये महाराष्ट्र के मुंबई में स्थित है, ठीक है। और इसके नए एमडी एंड सीईओ जो हैं ये राजेश गोपीनाथन बने हैं। बी ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है भारत के वर्तमान में महान्यायवादी कौन है? दोस्तों भारत के वर्तमान में महान्यायवादी यानी कि अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया, ठीक है, attorney general of India present time पे कौन है? के के वेणुगोपाल हैं। और ये कौन से नंबर के हैं? तो दोस्तों ये पंद्रहवें नंबर के हैं, ठीक है। और महान्यायवादी की यदि हम बात करें तो महान्यायवादी जो है ये देश का प्रथम विधि अधिकारी होता है और महान्यायवादी की नियुक्ति का प्रावधान अनुच्छेद छिहत्तर में किया गया है और महान्यायवादी की नियुक्ति राष्ट्रपति जी के द्वारा की जाती है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है इसी प्रकार से, अभी हमने बात करी है अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया की, हम बात कर रहे हैं देश के वर्तमान में सॉलिसिटर जनरल ऑफ इंडिया कौन है? दोस्तों प्रेजेंट टाइम पे हमारे सॉलिसिटर जनरल ऑफ इंडिया जो हैं ये तुषार मेहता है, ठीक है। और दोस्तों सॉलिसिटर जनरल ऑफ इंडिया जो है ये हमारे देश के दूसरे सबसे बड़े विधि अधिकारी होते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है राष्ट्रीय अपराध रिकॉर्ड ब्यूरो यानी कि एनसीआरबी, और एनसीआरबी के नए निदेशक यानी कि न्यू डायरेक्टर कौन बने हैं? दोस्तों विवेक गोगिया जो हैं ये एनसीआरबी के न्यू डायरेक्टर बने हैं। नेक्स्ट वन की हम बात करेंगे और दोस्तों नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष यानी कि आईएमएफ के नए मुख्य अर्थशास्त्री कौन बने हैं? दोस्तों आईएमएफ के नए मुख्य अर्थशास्त्री जो हैं ये पीरे ओलिवियर गोरिचस बन गए हैं। ए ऑप्शन सही हो जाएगा। आईएमएफ की बात हुई है तो इसके बारे में हम जान लेते हैं। इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड इसका फुल फॉर्म होता है, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष हिंदी में कहते हैं। स्थापना 1945 में की गई थी और अमेरिका के वॉशिंगटन डीसी में इसका हेडक्वार्टर है। और इसकी प्रेजेंट टाइम पे चेयरमैन कौन है? तो क्रिस्टलिना जॉर्जीवा जो हैं ये आईएमएफ की प्रेजेंट टाइम पे चेयरमैन है। और सदस्य देशों की संख्या कितनी है? तो 190 है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन दोस्तों, हाल ही में सीआरपीएफ का नया महानिदेशक किसे नियुक्त किया गया है? दोस्तों सीआरपीएफ का नया महानिदेशक जो है ये नियुक्त किया गया है कुलदीप सिंह को। डी ऑप्शन सही हो जाएगा। CRPF full form central reserve police force, स्थापना उन्नीस सौ उनतालीस, हेडक्वार्टर नई दिल्ली। और सीआरपीएफ का आदर्श वाक्य यानी कि मोटो होता है सेवा और निष्ठा। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, हाल ही में सीआरपीएफ का नया महानिरीक्षक किसे नियुक्त किया गया है? अभी हमने बात करी है महानिदेशक की, अब हम बात कर रहे हैं सीआरपीएफ का महानिरीक्षक। ठीक है, तो सीआरपीएफ के जो महानिरीक्षक हैं ये बने हैं पीएस रानीप से। कौन बने हैं? पीएफ रानीप से बने हैं। नेक्स्ट हम क्वेश्चन देख लेते हैं, नए केंद्रीय रेल मंत्री कौन बने हैं? दोस्तों नए केंद्रीय रेल मंत्री जो हैं ये अश्विनी वैष्णव बने हैं। कौन बने हैं? अश्विनी वैष्णव बने हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, अमेरिका सुप्रीम कोर्ट की पहली अश्वेत महिला जज कौन बनी है? दोस्तों अमेरिका सुप्रीम कोर्ट की पहली अश्वेत महिला जज जो है ये बनी है Ketanji Brown Jackson. A option सही हो जाएगा। दोस्तों यहाँ पर अमेरिका की बात हुई है, ठीक है, अमेरिका देश जो है ये उत्तरी अमेरिका महाद्वीप में स्थित है। इसकी राजधानी Washington DC, currency American dollar, राष्ट्रपति जो बाइडेन हैं और ये छियालीसवें नंबर के राष्ट्रपति हैं अमेरिका के। उपराष्ट्रपति कौन है? कमला हैरिस हैं जो कि भारतीय मूल की हैं। नेक्स्ट वन की हम बात कर लेते हैं और नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, हाल ही में भारतीय सेना की पहली महिला जज कौन बनी है? दोस्तों भारतीय सेना की पहली महिला जज जो है ये ज्योति शर्मा बनी है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन दोस्तों, ऑडिट ब्यूरो ऑफ सर्कुलेशन के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? दोस्तों ऑडिट ब्यूरो ऑफ सर्कुलेशन यानी कि एबीसी, और इसके नए अध्यक्ष जो हैं ये देवव्रत मुखर्जी बने हैं। ए ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, भारतीय टेबल टेनिस महासंघ की नई अध्यक्ष कौन बनी है? दोस्तों भारतीय टेबल टेनिस महासंघ यानी कि टीटीएफआई और इसकी न्यू चेयरमैन जो हैं ये गीता मित्तल बनी है, ठीक है। और गीता मित्तल ने दुष्यंत चौटाला को रिप्लेस किया है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है भारत तिब्बत सीमा पुलिस बल यानी कि आईटीबीपी और आईटीबीपी के नए महानिदेशक यानी कि न्यू डीजी जो हैं ये संजय अरोड़ा बने हैं। डी ऑप्शन सही हो जाएगा। ITBP Indo Tibetan border police हम इसको बोलते हैं, भारतीय तिब्बत सीमा पुलिस बल हिंदी में बोलते हैं। स्थापना उन्नीस सौ बासठ, हेडक्वार्टर नई दिल्ली और इसका मोटो क्या है तो शौर्य, दृढ़ता और कर्मनिष्ठा, ठीक है। और यदि हम बात करें कि इसके डीजी कौन बने हैं नए, तो संजय अरोड़ा इसके नए डीजी बने हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है सीमा सुरक्षा बल यानी कि बीएसएफ के नए महानिदेशक कौन बने हैं? दोस्तों बीएसएफ के जो न्यू डीजी हैं ये पंकज कुमार सिंह बने हैं। ए ऑप्शन सही हो जाएगा। दोस्तों बहुत ही स्पीड में मैं पढ़ाने की कोशिश कर रहा हूं क्योंकि वीडियो बहुत ही ज़्यादा लेंदी हो जाता है, तो बहुत ही जल्दी जल्दी पढ़ने का प्रयास करें। बीएसएफ की यहाँ पर बात हुई है तो बीएसएफ का फुल फॉर्म क्या होता है? बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स, सीमा सुरक्षा बल हिंदी में कहते हैं। स्थापना उन्नीस सौ पैंसठ, हेडक्वार्टर नई दिल्ली। इसका मोटो होता है जीवन पर्यंत कर्तव्य यानी कि ड्यूटी, ड्यूटी अंटिल डेथ इसका मोटो यानी कि आदर्श वाक्य होता है। नेक्स्ट वन की हम बात करेंगे नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो यानी कि एनसीबी के महानिदेशक कौन बने हैं? दोस्तों एनसीबी के जो न्यू डीजी हैं ये सत्यनारायण प्रधान बने हैं। ए ऑप्शन सी हो जाएगा। और दोस्तों इन्होंने किसको रिप्लेस किया है? तो इन्होंने राकेश अस्थाना को रिप्लेस किया है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है असम राइफल्स के नए महानिदेशक कौन बने हैं? दोस्तों असम राइफल्स के नए महानिदेशक जो हैं ये प्रदीप चंद्रन नायर बने हैं, ठीक है। बी ऑप्शन सही हो जाएगा। और ये इक्कीसवें नंबर के महानिदेशक बने हैं असम राइफल के, ठीक है। असम राइफल की बात हुई है तो इसकी स्थापना कब की गई थी? अठारह सौ पैंतीस में। और इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर स्थित है? तो शिलोंग में इसका हेडक्वार्टर स्थित है। और दोस्तों असम राइफल से एक फैक्ट याद रखना है कि असम राइफल्स भारत की सबसे पुरानी पैरामिलिट्री फोर्स है। नेक्स्ट वन की बात करेंगे एचपीसीएल भारत की ग्यारह महारत्न कंपनियों में से एक है। तो हाल ही में एच एचपीसीएल के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? दोस्तों याद रखना है एचपीसीएल जो है ये भारत की ग्यारह महारत्न कंपनियों में से एक है। और एचपीसीएल के जो न्यू चेयरमैन हैं ये पुष्प कुमार जोशी बने हैं। बी ऑप्शन सही हो जाएगा। दोस्तों डिटेल की हम बात कर लेते हैं। दोस्तों दोस्तों एचपीसीएल जो है ये ग्यारह महारत्न कंपनियों में से एक है और इसके नए चेयरमैन और एमडी जो हैं ये पुष्प कुमार जोशी बने हैं। इन्होंने मुकेश कुमार सुराना का स्थान लिया है। एचपीसीएल इसका full form Hindustan petroleum corporation limited, स्थापना उन्नीस सौ चौहत्तर, हेडक्वार्टर मुंबई और न्यू एमडी एंड चेयरमैन जो हैं ये पुष्प कुमार जोशी बने हैं। वर्तमान में महारत्न कंपनियों की संख्या कितनी है? ग्यारह है, ठीक है। और दोस्तों ग्यारहवीं महारत्न कंपनी जो है ये बनी है पीएफसी। मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्ट है, पीएफसी का फुल फॉर्म क्या होता है? पावर फाइनेंस कॉर्पोरेशन लिमिटेड। और ये कब बनी ग्यारह ग्यारहवीं महारत्न कंपनी? तो अक्टूबर 2021 में। और पीएफसी के नए चेयरमैन आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, तो रविंद्र सिंह ढिल्लो जो हैं ये पीएफसी यानी कि ग्यारहवीं महारत्न कंपनी के न्यू चेयरमैन बने हैं।
नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, भारतीय अंतरिक्ष संघ यानी कि आईएसपीए के पहले अध्यक्ष कौन बने हैं? ये क्वेश्चन भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्योंकि ये जो ऑर्गेनाइजेशन है ये हाल ही में भारत सरकार के द्वारा बनाया गया है, ठीक है। और इसके पहले अध्यक्ष जो हैं ये जयंत पाटिल बने हैं। बी ऑप्शन सही हो जाएगा। डिटेल देख लेते हैं दोस्तों। प्रधानमंत्री मोदी जी ने अक्टूबर 21 को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से भारतीय अंतरिक्ष संघ यानी कि आईएसपीए का शुभारंभ किया है और इसका पहला अध्यक्ष किसको बनाया गया है? जयंत पाटिल को, ठीक है, इंपॉर्टेंट है। और इसके पहले उपाध्यक्ष भी इंपॉर्टेंट है, कौन बने हैं? राहुल वत्स जो हैं इसके पहले उपाध्यक्ष बने हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन दोस्तों, केंद्र सरकार ने इसरो का नया अध्यक्ष किसको नियुक्त किया है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। इसरो के जो न्यू चेयरमैन हैं ये डॉक्टर एस सोमनाथ बने हैं, ठीक है, तो सी ऑप्शन सही हो जाएगा। डिटेल की यदि हम बात करें दोस्तों, जनवरी 2022 को केंद्र सरकार ने प्रसिद्ध रॉकेट वैज्ञानिक डॉक्टर एस सोमनाथ को इसरो का नया अध्यक्ष बनाया है। दोस्तों इनका कार्यकाल 2025 तक होगा। इसके साथ ही अंतरिक्ष विभाग के सचिव और अंतरिक्ष आयोग के अध्यक्ष भी हैं, ठीक, अंतरिक्ष विभाग के सचिव हैं और अंतरिक्ष आयोग के ये अध्यक्ष भी हैं। और दोस्तों इन्होंने इसरो के अध्यक्ष के पद पर किसको रिप्लेस किया है? तो डॉक्टर के सिवन को रिप्लेस किया है। इसरो भारत की एक अंतरिक्ष एजेंसी है। फुल फॉर्म होता है इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन, भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन इसको कहते हैं। उन्नीस सौ उनहत्तर में स्थापना की गई थी। हेडक्वार्टर कर्नाटक के बेंगलुरु में है। प्रेजेंट टाइम पे इसके न्यू चेयरमैन जो हैं ये डॉक्टर एस सोमनाथ बन गए हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, विश्व स्वास्थ्य संगठन यानी कि डब्ल्यू एच ओ के फिर से महानिदेशक कौन बने हैं? दोस्तों डब्ल्यू एच ओ के जो फिर से डीजी हैं ये टेड्रोस एडनॉम बने हैं। सी ऑप्शन सही हो जाएगा। डब्ल्यू एच ओ का full form world health organisation और इसकी स्थापना की गई थी 7 अप्रैल 1948 को। इसकी स्थापना 7 अप्रैल को की गई थी, इसलिए हम हर साल 7 अप्रैल को विश्व स्वास्थ्य दिवस मनाते हैं। इसका जो हेडक्वार्टर है ये जेनेवा में है और इसके महानिदेशक फिर से बन गए हैं टेड्रोस एडनॉम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शंघाई सहयोग संगठन यानी कि एससीओ के नए महासचिव कौन बने हैं? दोस्तों एससीओ के जो नए महासचिव हैं ये झांग मिंग बने हैं। सी ऑप्शन सही हो जाएगा। और दोस्तों यदि हम डिटेल की बात करें तो चीन के वरिष्ठ नेता हैं झांग मिंग, ठीक है, और ये एससीओ के नए महासचिव बन गए हैं। और दोस्तों इन्होंने किसको रिप्लेस किया है? तो झांग मिंग ने व्लादिमीर नेरेव को रिप्लेस किया है। अब दोस्तों यहाँ पर एससीओ की बात हुई है, फुल फॉर्म क्या होता है इसका? शंघाई कॉरपोरेशन ऑर्गेनाइजेशन, हिंदी में शंघाई सहयोग संगठन इसको कहते हैं। स्थापना 2001 में की गई थी। हेडक्वार्टर चाइना के बीजिंग में है और एससीओ के महासचिव जो हैं ये झांग मिंग बने हैं। और दोस्तों एससीओ के वर्तमान में स्थायी देशों, स्थायी सदस्य देशों की संख्या कितनी है? तो 9 है, ठीक है। कौन कौन से हैं? चाइना है, रूस है, तजाकिस्तान है, कजाकिस्तान है, उज्बेकिस्तान है, किर्गिस्तान है, अपना देश भारत भी है जो कि दो, 2017 में ऐड हुआ था, पाकिस्तान भी 2017 में ऐड हुआ था और ईरान जो है ये हाल ही में ऐड हुआ है, कब? सितंबर 2021 में।
नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, हाल ही में चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी के चेयरमैन का पदभार किसने संभाला है? दोस्तों चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी के जो चेयरमैन का पदभार है ये किसने संभाला है? तो जनरल एम एम नरवणे ने संभाला है। बी ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट वन की हम बात करेंगे और नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, कर्मचारी चयन आयोग यानी कि एसएससी के नए अध्यक्ष कौन बन गए हैं? दोस्तों एसएससी के जो नए अध्यक्ष हैं ये एस किशोर बने हैं। कौन बने हैं? एस किशोर। डी ऑप्शन सही हो जाएगा। और दोस्तों एस किशोर जो हैं ये एसएससी के नए चेयरमैन बन गए हैं। इन्होंने ब्रजराज शर्मा का स्थान लिया है। SSC staff selection commission full form कर्मचारी चयन आयोग हिंदी में बोलते हैं। 1975 में स्थापना और इसके वर्तमान चेयरमैन कौन है? तो एस किशोर हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, दवा निर्माता कंपनी फाइजर इंडिया के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? दोस्तों फाइजर इंडिया के नए अध्यक्ष बने हैं प्रदीप शाह, ठीक है। और प्रदीप शाह ने किसका स्थान लिया है? तो इन्होंने जो है आर ए शाह का स्थान लिया है। किसका? आर ए शाह का इन्होंने स्थान लिया है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, बीसीसीआई ने किसे राष्ट्रीय क्रिकेट एकेडमी का नया प्रमुख बनाया है? दोस्तों राष्ट्रीय क्रिकेट एकेडमी इसको कहा जाता है एनसीए, ठीक है। और एनसीए के जो न्यू चीफ हैं ये वीवीएस लक्ष्मण बने हैं। सी ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नए सलाहकार कौन बने हैं? दोस्तों पीएम मोदी जी के जो न्यू सलाहकार यानी कि एडवाइजर हैं ये अमित खरे बने हैं। कौन बने हैं? अमित खरे बने हैं पीएम मोदी के न्यू एडवाइजर। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, आर्थिक विकास संस्थान यानी कि आईईजी और आईईजी के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? दोस्तों आर्थिक विकास संस्थान के जो नए अध्यक्ष हैं ये एन के सिंह यानी कि नंद किशोर सिंह बने हैं। डी ऑप्शन सही हो जाएगा। दोस्तों पंद्रहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष हैं नंद किशोर सिंह और इनको आर्थिक विकास संस्थान का अध्यक्ष बनाया गया है। और दोस्तों इन्होंने पूर्व प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह का स्थान लिया है। आईईजी का फुल फॉर्म होता है इंस्टीट्यूट ऑफ इकोनॉमिक ग्रोथ, आर्थिक विकास संस्थान हिंदी में कहते हैं। उन्नीस सौ बावन में स्थापना की गई थी। इसका हेडक्वार्टर जो है ये न्यू दिल्ली के अंदर स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के नए उप राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार यानी कि डिप्टी एनएसए कौन बने हैं? दोस्तों भारत के नए उप राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार यानी कि डिप्टी एनएस जो है, एनएसए जो है ये विक्रम मिस्री बने हैं, ठीक है। ये तो हमने बात करी है डिप्टी एनएसए की। यदि आपसे पूछा जाए एग्जाम में कि प्रेजेंट टाइम पे हमारे देश के राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार यानी कि एनएसए कौन है, तो आप कहेंगे अजीत डोभाल हैं। नेक्स्ट वन की हम बात करेंगे, फिक्की के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? दोस्तों फिक्की के जो न्यू अध्यक्ष हैं ये संजीव मेहता बने हैं। वी ऑप्शन सही हो जाएगा। संजीव मेहता ने किसको रिप्लेस किया है? उदय शंकर को रिप्लेस किया है। फिक्की की बात हुई है तो federation of Indian chamber of commerce industry full form होता है भारतीय वाणिज्य और उद्योग महासंघ हिंदी में कहते हैं। स्थापना 1927 में, हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में, ठीक है। इसी क्रम में एक और क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है, फिक्की के न्यू डीजी कौन है? दोस्तों फिक्की के जो न्यू डीजी यानी कि महानिदेशक हैं ये अरुण चावला है। कौन है? अरुण चावला।
अब दोस्तों फिक्की के बारे में हम पढ़ चुके हैं। इसके नए अध्यक्ष संजीव मेहता बने हैं, नए महानिदेशक जो हैं ये अरुण चावला बने हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है रा-, भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण की नई अध्यक्ष कौन बनी है? दोस्तों भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण और इसकी जो न्यू अध्यक्ष हैं ये अलका मित्तल जी बन गई हैं। डी ऑप्शन सही हो जाएगा। दोस्तों भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण, इसको शॉर्ट में एन एच ए आई कहा जाता है। इसका फुल फॉर्म क्या होता है? तो national highway authority of India इसका फुल फॉर्म होता है। उन्नीस सौ पंचानवे में इसकी स्थापना की गई थी, हेडक्वार्टर नई दिल्ली में। और दोस्तों एन एच ए आई जो है ये राष्ट्रीय राजमार्ग के विकास, रख रखाव और प्रबंधन का कार्य करता है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, किस देश का नया नौसेना प्रमुख बनाया गया है? दोस्तों देश के नए नौसेना प्रमुख जो हैं ये एडमिरल आर हरि कुमार बने हैं। सी ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। और इन्होंने किसको रिप्लेस किया है? दोस्तों इन्होंने करमवीर सिंह का स्थान लिया है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, भारतीय वायुसेना के नए उप प्रमुख कौन बने हैं? दोस्तों भारतीय वायुसेना के नए उप, उप प्रमुख जो हैं ये संदीप सिंह बने हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन दोस्तों, किस देश का नया वायुसेना प्रमुख बनाया गया है? दोस्तों देश का नया वायुसेना प्रमुख जो है ये किसको बनाया गया है? तो एयर मार्शल विवेक राम चौधरी को बनाया गया है, ठीक है। कौन, किसको? विवेक राम चौधरी को। और ये वायुसेना के प्रमुख बने हैं कौन से नंबर के? तो सत्ताईसवें नंबर के, ठीक है। दोस्तों सारी डिटेल को हम कवर कर लेते हैं। केंद्र सरकार ने हाल ही में एयर मार्शल विवेक राम चौधरी को देश का नया वायुसेना प्रमुख बनाया है और इन्होंने आर के एस भदौरिया का स्थान लिया है। भारतीय वायुसेना की बात हुई है तो 8 अक्टूबर 1932 को स्थापना की गई थी। चूंकि 8 अक्टूबर को स्थापना की गई थी इसकी, इसलिए वायुसेना दिवस कब मनाते हैं? तो 8 अक्टूबर को। हेडक्वार्टर नई दिल्ली में है। वायुसेना के प्रमुख हैं विवेक राम चौधरी, ठीक है। सशस्त्र सेनाओं के जितने भी प्रमुख हैं सभी को हम डिस्कस कर लेते हैं। दोस्तों सी डी एस हमारे देश के पहले कौन थे? तो जनरल बिपिन रावत थे, लेकिन हेलीकॉप्टर क्रैश दुर्घटना में इनका बहुत ही दुखद निधन हो गया है। और दोस्तों वायुसेना के प्रमुख कौन है? तो विवेक राम चौधरी हैं सत्ताईसवें नंबर के। नौसेना अध्यक्ष कौन है? आर हरि कुमार हैं पच्चीसवें नंबर के। जल सेना अध्यक्ष कौन है? तो एम एम नरवणे यानी कि मनोज मुकुंद नरवणे हैं, ये भी कौन से नंबर के? सत्ताईसवें नंबर के। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, नेशनल कैडेट कोर यानी कि एनसीसी के नए महानिदेशक यानी कि डीजी कौन बने हैं? दोस्तों एनसीसी के जो न्यू डीजी हैं ये गुरबीर पाल बने हैं, ठीक है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम के लिए। और ये कौन से नंबर के डीजी बने हैं? दोस्तों ये चौंतीसवें नंबर के डीजी बने हैं। दोस्तों एनसीसी के बारे में यदि हम बात करें तो ये जो एनसीसी है ये दुनिया का सबसे बड़ा वर्दीधारी युवा संगठन है, ठीक है, सबसे बड़ा। Full form national cadet corps, स्थापना 1948, हेडक्वार्टर नई दिल्ली। और इसका आदर्श वाक्य क्या होता है? एकता और अनुशासन। ये स्टैटिक जीके में क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि एनसीसी का आदर्श वाक्य यानी कि मोटो क्या होता है? तो एकता और अनुशासन, यूनिटी एंड डिसिप्लिन इसको हम इंग्लिश में कहते हैं। और दोस्तों यदि आपको मेरे पढ़ाने का तरीका पसंद आ रहा है, यदि आपको मेरा कंटेंट पसंद आ रहा है तो अभी कभी वीडियो को लाइक एंड शेयर कर दें। और इसी प्रकार के वीडियो सबसे पहले देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा लें। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन है, नागरिक उड्डयन मंत्रालय के नए सचिव कौन बने हैं? दोस्तों नागरिक उड्डयन मंत्रालय के नए सचिव जो हैं ये राजीव बंसल बने हैं। ये तो हमने बात करी है सचिव की। यदि हम बात करें कि नागरिक उड्डयन मंत्री कौन है हमारे वर्तमान में, दोस्तों केंद्रीय नागरिक उड्डयन मंत्री जो हैं ये ज्योतिरादित्य एम सिंधिया जी हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, भारतीय बैडमिंटन संघ के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? दोस्तों भारतीय बैडमिंटन संघ, इसको शॉर्ट में बी ए आई कहा जाता है, और इसके जो न्यू अध्यक्ष हैं ये हेमंत बिस्वा शर्मा बने हैं। और हेमंत बिस्वा शर्मा की यदि हम बात करें तो ये वर्तमान में असम के मुख्यमंत्री भी हैं, ठीक है। और ये 2025 तक, कब तक? 2025 तक भारतीय बैडमिंटन संघ के अध्यक्ष रहेंगे। दोस्तों भारतीय बैडमिंटन संघ की स्थापना 1934 में की गई थी। इसका हेडक्वार्टर जो है न्यू दिल्ली में है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है इसी क्रम में दोस्तों वर्तमान में भारतीय तीरंदाजी संघ के अध्यक्ष कौन है? भारतीय तीरंदाजी संघ, इसको शॉर्ट में ए ए आई कहा जाता है, और इसके प्रेजेंट टाइम पे जो चेयरमैन है ये अर्जुन मुंडा है, ठीक है। और अर्जुन मुंडा आपको पता होगा कि ये कौन है, तो ये वर्तमान में जनजातीय मामलों के मंत्री भी हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है दोस्तों, हाल ही में दिल्ली खेल विश्वविद्यालय की प्रथम कुलपति कौन बनी है? दोस्तों दिल्ली खेल विश्वविद्यालय की जो प्रथम महिला कुलपति हैं ये कर्णम मालेश्वरी बनी हैं। डी ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन दोस्तों, अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति के फिर से अध्यक्ष कौन बन गए हैं? दोस्तों अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति यानी कि आईओसी, और इसके फिर से अध्यक्ष जो हैं ये थॉमस बाक बन गए हैं, ठीक है। थॉमस बाक किस देश के हैं? तो ये जर्मनी के हैं। आईओसी का फुल फॉर्म क्या होता है? इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी, अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति हिंदी में कहते हैं। अठारह सौ चौरानवे में स्थापना, स्विट्जरलैंड के लुसाने में हेडक्वार्टर, और थॉमस बाक जो हैं इसके नए अध्यक्ष बने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हॉकी इंडिया, ये पूछा जाता है, हॉकी इंडिया के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? दोस्तों ज्ञानेंद्र निंगोमबम जो हैं ये हॉकी इंडिया के नए अध्यक्ष बने हैं। हॉकी इंडिया की स्थापना कब की गई थी? तो 2009 में, और इसका हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, वर्तमान में भारतीय क्रिकेट टीम के मुख्य कोच कौन बने हैं? दोस्तों भारतीय क्रिकेट टीम के नए मुख्य कोच जो हैं ये राहुल द्रविड़ हैं, ठीक है। राहुल द्रविड़ ने रवि शास्त्री का स्थान लिया है। इसी क्रम में नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय महिला राष्ट्रीय क्रिकेट टीम के नए मुख्य कोच कौन बने हैं? दोस्तों भारतीय महिला राष्ट्रीय क्रिकेट टीम के नए मुख्य कोच जो हैं ये रमेश पवार बने हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, वर्तमान में भारतीय खेल प्राधिकरण के नए महानिदेशक कौन बने हैं? दोस्तों भारतीय खेल प्राधिकरण, इसको शॉर्ट में साई कहा जाता है, और इसके नए महानिदेशक यानी कि डीजी जो हैं ये नीलम कपूर बने हैं। कौन बने हैं? नीलम कपूर। और दोस्तों इसका फुल फॉर्म होता है स्पोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया, स्थापना उन्नीस सौ चौरासी, हेडक्वार्टर नई दिल्ली, और महानिदेशक कौन बने हैं? तो नीलम कपूर बने हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, भारतीय मुक्केबाजी महासंघ के फिर से अध्यक्ष कौन बन गए हैं? दोस्तों भारतीय मुक्केबाजी महासंघ और इसके फिर से अध्यक्ष जो हैं ये अजय सिंह बने हैं। ए ऑप्शन सही हो जाएगा। इसको बी एफ आई शॉर्ट में कहते हैं। इसका फुल फॉर्म होता है बॉक्सिंग फेडरेशन ऑफ इंडिया, और इसकी स्थापना की गई थी उन्नीस सौ उनचास, और हरियाणा के गुरुग्राम में इसका हेडक्वार्टर स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, वर्तमान में फीफा के अध्यक्ष कौन है? दोस्तों प्रेजेंट टाइम पे जो फीफा के अध्यक्ष हैं ये जियानी इन्फेंटिनो हैं, ठीक है। और जियानी इन्फेंटिनो जो हैं ये स्विट्जरलैंड के हैं। दोस्तों फीफा की बात हुई है, Federation international de football association इसका फुल फॉर्म होता है। स्थापना 1904, हेडक्वार्टर जो है स्विट्जरलैंड के ज्यूरिख में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्तमान में अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ के अध्यक्ष कौन है? दोस्तों अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ और इसके अध्यक्ष है नरेंद्र बत्रा, ठीक है। और नरेंद्र बत्रा जो है ये अपने देश भारत के हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन दोस्तों, हाल ही में किसे भारतीय उद्योग परिसंघ के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है? दोस्तों भारतीय उद्योग परिसंघ और इसके अध्यक्ष कौन बने हैं? तो टीवी नरेंद्रन बने हैं। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, देश के नए वाणिज्य सचिव कौन बने हैं? दोस्तों देश के नए वाणिज्य सचिव जो हैं ये बी वी आर सुब्रमण्यम बने हैं। ए ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, नासा के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? दोस्तों नासा के नए अध्यक्ष जो हैं ये बिल नेल्सन बने हैं, ठीक है। और ये नासा के कौन से नंबर के अध्यक्ष बने हैं? चौदहवें नंबर के। नासा आप लोग जानते होंगे ये अमेरिकी अंतरिक्ष एजेंसी है। फुल फॉर्म होता है national aeronautics and space administration. उन्नीस सौ अंठावन में स्थापना, अमेरिका के वॉशिंगटन डीसी में इसका हेडक्वार्टर। इसका मोटो क्या होता है? तो फॉर द बेनिफिट ऑल इसका मोटो होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन इसी क्रम में, रिसर्च एंड एनालिसिस विंग यानी कि रॉ के वर्तमान में चीफ कौन है? दोस्तों प्रेजेंट टाइम पर रॉ के चीफ जो हैं ये सामंत कुमार गोयल हैं। वी ऑप्शन सही हो जाएगा। रॉ के बारे में तो जानते ही हो ना, ये अपने देश की एक खुफिया एजेंसी है भारत की, ठीक है। और यदि हम बात करें इसकी स्थापना की तो उन्नीस सौ अड़सठ में इसकी स्थापना की गई थी। हेडक्वार्टर नई दिल्ली में है। प्रमुख कौन है इसके? तो सामंत कुमार गोयल हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है इसी क्रम में, इंटेलिजेंस ब्यूरो के वर्तमान में प्रमुख कौन है? दोस्तों आईबी के प्रेजेंट टाइम पे प्रमुख कौन है? अरविंद कुमार हैं, ठीक है। और आईबी की स्थापना कब की गई थी? तो अठारह सौ सतासी में, और इसका हेडक्वार्टर नई दिल्ली में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय रिजर्व बैंक यानी कि आरबीआई के वर्तमान में गवर्नर कौन है? आरबीआई के वर्तमान में गवर्नर है शक्तिकांत दास। और ये आरबीआई के कौन से नंबर के गवर्नर हैं? तो ये आरबीआई के पच्चीसवें नंबर के गवर्नर हैं, ठीक है। नेक्स्ट वन की हम बात कर लेते हैं, देश के नए केंद्रीय सतर्कता आयुक्त तो कौन बने हैं? दोस्तों देश के नए केंद्रीय सतर्कता आयुक्त जो हैं ये सुरेश एन पटेल बने हैं, ठीक है। सुरेश एन पटेल ने संजय कोठारी की जगह ली है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, देश के नए मुख्य सूचना आयुक्त कौन बने हैं? दोस्तों देश के नए मुख्य सूचना आयुक्त जो हैं ये यशवर्धन सिन्हा बने हैं। कौन बने हैं? यशवर्धन सिन्हा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्री कौन है? दोस्तों सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्री जो हैं ये नितिन गडकरी हैं, ठीक है। गडकरी गड़गड़ गड़गड़ और सड़क के गड्ढों पर गड़गड़ गड़गड़ होता ही है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, भारत के नए शिक्षा मंत्री कौन बने हैं? दोस्तों भारत के नए शिक्षा मंत्री बने हैं धर्मेंद्र प्रधान, ठीक है। जो गांव का या फिर घर का प्रधान होगा वो शिक्षा पर जरूर जोर देगा। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, देश के पहले सहकारिता मंत्री कौन बने हैं? दोस्तों देश के पहले सहकारिता मंत्री जो हैं ये अमित शाह बने हैं, ठीक है। अमित शाह गृह मंत्री भी हैं और ये हमारे देश के पहले सहकारिता मंत्री भी बने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय जनता पार्टी के वर्तमान में अध्यक्ष कौन है? दोस्तों भारतीय जनता पार्टी, इसको हम क्या कहते हैं?
बीजेपी, ठीक है। और यदि आप बीजेपी में से जेपी देखेंगे तो जेपी नड्डा जो हैं ये भारतीय जनता पार्टी के अध्यक्ष हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, प्रेस ट्रस्ट ऑफ इंडिया यानी कि पीटीआई के नए चेयरमैन कौन बने हैं? दोस्तों प्रेस ट्रस्ट ऑफ इंडिया, इसको शॉर्ट में पीटीआई कहा जाता है और इसके न्यू चेयरमैन जो हैं ये अवीक सरकार बने हैं, ठीक है। और दोस्तों पीटीआई जो है ये भारत की सबसे बड़ी न्यूज एजेंसी है, ठीक है, याद रखना। और इसकी स्थापना उन्नीस सौ सैंतालीस में की गई थी, हेडक्वार्टर नई दिल्ली में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गुजरात विधानसभा की पहली महिला अध्यक्ष कौन बनी है? ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। दोस्तों गुजरात विधानसभा की पहली महिला अध्यक्ष जो हैं ये नीमा बेन आचार्य बनी है, बी ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश कौन बने हैं? दोस्तों भारत के सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश जो हैं ये एन वी रमना है। कौन है? एन वी रमना। और ये कौन से नंबर के चीफ जस्टिस हैं? तो अड़तालीसवें नंबर के हैं। अच्छा, सुप्रीम कोर्ट की यहाँ पर बात हुई है, सर्वोच्च न्यायालय, तो इसकी स्थापना कब की गई थी? 28 जनवरी 1950 को इसकी स्थापना की गई थी। यदि हम बात करें कि इसके पहले न्यायाधीश कौन बनाए गए थे, तो हीरालाल जे कानिया बनाए गए थे। अच्छा, प्रेजेंट टाइम पे यदि हम बात करें कि न्यायाधीशों की संख्या कितनी है, तो चौंतीस है, ठीक है। एक तो मुख्य न्यायाधीश होता है और तैंतीस होते हैं इसमें अन्य न्यायाधीश, ठीक है। और राष्ट्रपति जी जो हैं ये मुख्य न्यायाधीश को शपथ दिलाते हैं और मुख्य न्यायाधीश अपना त्याग पत्र भी किसको देते हैं, तो राष्ट्रपति को ही देते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय सौर संगठन यानी कि आईएसए के महानिदेशक कौन है? दोस्तों आईएसए के महानिदेशक जो हैं ये हैं अजय माथुर, बी ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, भारतीय पर्वतारोहण फाउंडेशन की पहली महिला अध्यक्ष कौन बनी है? दोस्तों भारतीय पर्वतारोहण फाउंडेशन और इसकी पहली महिला अध्यक्ष जो हैं ये हर्षवंती बिष्ट बनी है। और दोस्तों यदि हम बात करें भारतीय भारतीय पर्वतारोहण फाउंडेशन की, तो ये देश का सबसे बड़ा पर्वतारोहण संस्थान है। इसकी स्थापना कब की गई थी? उन्नीस सौ अंठावन में की गई थी और इसकी पहली महिला अध्यक्ष बनी है हर्षवंती बिष्ट। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, राष्ट्रीय महिला आयोग की फिर से अध्यक्ष कौन बन गई हैं? दोस्तों रेखा शर्मा जो हैं ये राष्ट्रीय महिला आयोग की फिर से अध्यक्ष बन गई हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, राष्ट्रीय अल्पसंख्यक आयोग के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? दोस्तों राष्ट्रीय अल्पसंख्यक आयोग के नए अध्यक्ष जो हैं ये सरदार इकबाल सिंह लालपुरा बन गए हैं। नेक्स्ट वन की हम बात कर लेते हैं। दोस्तों नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, अनुसूचित जनजाति आयोग के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? दोस्तों अनुसूचित जनजाति आयोग के नए अध्यक्ष बने हैं हर्ष चौहान, सी ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन दोस्तों, राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? दोस्तों राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग के जो नए अध्यक्ष हैं ये विजय सांपला बने हैं। कौन बने हैं? विजय सांपला बने हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन दोस्तों, राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग के वर्तमान में अध्यक्ष कौन है? दोस्तों राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग के वर्तमान में अध्यक्ष हैं भगवान लाल साहनी।
नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? दोस्तों राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग और इसके नए अध्यक्ष बने हैं अरुण कुमार मिश्रा, ठीक है। और अरुण कुमार मिश्रा जो हैं ये आठवें नंबर के अध्यक्ष बने हैं राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, राज्यसभा में सदन के नेता कौन नियुक्त हुए हैं? दोस्तों राज्यसभा में सदन के नेता जो हैं ये पीयूष गोयल जी नियुक्त हुए हैं, ठीक है। और पीयूष गोयल ने थावरचंद्र गहलोत का स्थान लिया है। और दोस्तों पीयूष गोयल आपको पता रहना चाहिए कि पीयूष गोयल कौन है, तो पीयूष गोयल जो हैं ये वाणिज्य और उद्योग मंत्री, उपभोक्ता मामले, खाद्य और सार्वजनिक वितरण मंत्री हैं और इसके साथ में इनके पास में कपड़ा मंत्रालय भी है, ठीक है। ये तो हमने बात करी है राज्यसभा में सदन के नेता की। यदि हम बात करें कि राज्यसभा में सदन के उपनेता कौन है तो मुख्तार अब्बास नकवी हैं और मुख्तार अब्बास नकवी जो हैं ये अल्पसंख्यक मामलों के मंत्री हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, राज्यसभा के नए महासचिव कौन बने हैं? दोस्तों राज्यसभा के नए महासचिव जो हैं ये प्रमोद चंद्र मोदी बने हैं, ठीक है। ये कौन बने हैं? प्रमोद चंद्र मोदी बने हैं। और इन्होंने किसको रिप्लेस किया है? तो पीपी के रामचार्यालु को इन्होंने रिप्लेस किया है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, हाल ही में लोकसभा के नए महासचिव कौन बने हैं? दोस्तों लोकसभा के जो नए महासचिव हैं ये उत्पल कुमार सिंह बने हैं, ठीक है। कौन बने हैं? उत्पल कुमार सिंह बने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यूपीएससी का अध्यक्ष किसको नियुक्त किया गया है? दोस्तों यूपीएससी का अध्यक्ष बनाया गया है प्रदीप कुमार जोशी को, ठीक है। अच्छा आप लोग बताओ कि यूपीएससी एक संवैधानिक संस्था है कि गैर संवैधानिक? दोस्तों यूपीएससी एक संवैधानिक संस्था है, ओके। और संवैधानिक संस्था है तो उसका कहीं ना कहीं संविधान में उल्लेख किया गया होगा। तो यूपीएससी का उल्लेख जो है ये संविधान के अनुच्छेद 315 में किया गया है। यूपीएससी का full form union public service commission, Hindi में संघ लोक सेवा आयोग कहते हैं। 1926 में स्थापना, हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, नाडा के नए महानिदेशक कौन बने हैं? दोस्तों नाडा के जो न्यू डीजी हैं वो सिद्धार्थ सिंह लोंगजाम बने हैं। ए ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट वन की हम बात कर लेते हैं, स्टॉप टीबी पार्टनरशिप बोर्ड के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? दोस्तों स्टॉप टीबी पार्टनरशिप बोर्ड के जो नए अध्यक्ष हैं ये मनसुख मांडविया बने हैं, ठीक है। और दोस्तों यदि बात करें मनसुख मांडविया की तो आपके माइंड में तुरंत क्लिक होना चाहिए कि ये वर्तमान में केंद्रीय स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्री हैं। कौन? वर्तमान में ये केंद्रीय स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्री भी हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, UIDAI यानी कि भारतीय विशिष्ट पहचान प्राधिकरण के सीईओ कौन बने हैं? दोस्तों UIDAI यानी कि भारतीय विशिष्ट पहचान प्राधिकरण, और इसको हम आधार कार्ड भी कह सकते हैं, ठीक है। इसके सीईओ कौन बने हैं? सौरभ गर्ग बने हैं। और दोस्तों यदि हम बात करें इसके फुल फॉर्म की तो U A U I D A I का फुल फॉर्म होता है unique identification authority of India. स्थापना 2009, हेडक्वार्टर नई दिल्ली में, और इसके अध्यक्ष हैं पंकज कुमार, याद रखना अध्यक्ष हैं पंकज कुमार। सीईओ कौन है? तो सौरभ गर्ग इसके सीईओ हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, भारत के नए मुख्य चुनाव आयुक्त कौन बने हैं? भारत के नए मुख्य चुनाव आयुक्त बने हैं सुशील चंद्रा। कौन बने हैं? सुशील चंद्रा। और यदि हम बात करें ये कौन से नंबर के मुख्य चुनाव आयुक्त हैं तो ये चौबीसवें नंबर के हैं, ठीक है।
यदि हम बात करें कि तेईसवें नंबर के कौन थे दोस्तों, तेईसवें नंबर के थे सुनील अरोड़ा, ठीक है। कौन थे? सुनील अरोड़ा थे। तो हम क्या कह सकते हैं, हम ये कह सकते हैं कि सुनील अरोड़ा बना रहे थे चुनाव में रोड़ा, इसलिए इनको हटा दिया गया और एक सुशील व्यक्ति को मुख्य चुनाव आयुक्त बना दिया गया ताकि वो मन के मुताबिक सरकार जैसा चाहे वैसा चुनाव में हेर फेर कर सके, ठीक है। ये लॉजिक है, रोड़ा बन रहे थे अरोड़ा जी, इसलिए सुशील व्यक्ति को मुख्य चुनाव आयुक्त बनाया गया। नेक्स्ट वन की हम बात करेंगे, दुनिया के सबसे बड़े संग्रहालय लोवर संग्रहालय की पहली महिला अध्यक्ष कौन बनी है? अच्छा, दुनिया का सबसे बड़ा संग्रहालय यानी कि म्यूजियम कौन सा है? लोवर संग्रहालय, ठीक है। और इसकी पहली महिला अध्यक्ष जो हैं ये लॉरेंस डेस्कार्ड बनी है। लॉरेंस डेस्कार्ड जो हैं ये प्रसिद्ध इतिहासकार हैं, ठीक है। और लोवर संग्रहालय दुनिया का सबसे बड़ा संग्रहालय है, तो ये कहाँ पर स्थित है? तो ये फ्रांस की राजधानी पेरिस में, ठीक है। पेरिस आप लोगों से पूछा जाता है किस नदी के किनारे है, तो पेरिस जो है ये सीन नदी के किनारे स्थित है, ठीक है। और सीन नदी के किनारे ही ये म्यूजियम बना हुआ है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, किस भारतीय को जून 2021 से जून 2024 तक के लिए विश्व बैंक के शिक्षा सलाहकार के रूप में नियुक्त किया गया है? दोस्तों विश्व बैंक के शिक्षा सलाहकार के रूप में किस भारतीय को नियुक्त किया गया है? रंजीत सिंह दिसाले को, ठीक है। और रंजीत सिंह दिसाले याद रखना कि 2020 का जो ग्लोबल टीचर अवार्ड है ये किसको दिया गया था? रंजीत सिंह दिसाले को दिया गया था और ये महाराष्ट्र के सोलापुर के टीचर हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, विश्व व्यापार संगठन यानी कि डब्ल्यूटीओ की पहली महिला महानिदेशक कौन बन गई हैं? दोस्तों डब्ल्यूटीओ की पहली महिला महानिदेशक जो हैं ये नाकोजी ओंकोजी इवेला बनी है। डी ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन हिंदी में विश्व व्यापार संगठन, स्थापना उन्नीस सौ पंचानवे में, हेडक्वार्टर जो है ये स्विट्जरलैंड के जेनेवा में स्थित है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है दोस्तों, रक्षा अनुसंधान व विकास संगठन, इसको शॉर्ट में डीआरडीओ कहा जाता है। तो डीआरडीओ के वर्तमान में अध्यक्ष कौन है? दोस्तों जी सतीश रेड्डी जो है ये वर्तमान में डीआरडीओ के अध्यक्ष हैं, ठीक है। इसका फुल फॉर्म की हम बात करें तो defence research and development organisation इसका फुल फॉर्म होता है। उन्नीस सौ अंठावन में स्थापना, इसका हेडक्वार्टर जो है नई दिल्ली में स्थित है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने किसे देश का पहला लोकपाल नियुक्त किया था? दोस्तों देश के पहले लोकपाल कौन बने? तो पिनाकी चंद्र घोष बने, ठीक है। सी ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट वन की यदि हम बात करें तो बीसीसीआई के पहले लोकपाल कौन बने? दोस्तों बीसीसीआई के पहले लोकपाल जो हैं ये डी की जैन बने। कौन बने? डी की जैन। अच्छा, बीसीसीआई में लोकपाल के पद का क्या काम आ गया? तो बीसीसीआई के अंदर जितने भी आंतरिक विवाद हो जाते हैं उनका निपटारा करने के लिए बीसीसीआई में लोकपाल का पद बनाया गया। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है दोस्तों, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के नए अध्यक्ष कौन हैं? दोस्तों स्टेट बैंक ऑफ इंडिया यानी कि एसबीआई, और एसबीआई की सबसे पहले आप बताइए स्थापना कब की गई थी? 1955 में की गई थी। हेडक्वार्टर मुंबई में स्थित है और इसके जो अध्यक्ष हैं वो हैं दिनेश कुमार खारा। कौन है? दिनेश कुमार खारा हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है दोस्तों इसी क्रम में, केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल यानी कि सीआईएसएफ के महानिदेशक कौन बने हैं? दोस्तों सीआईएसएफ के जो न्यू डीजी हैं ये शीलवर्धन सिंह बने हैं। कौन बने हैं? शीलवर्धन सिंह बने हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन दोस्तों, अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? दोस्तों अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद यानी कि आईसीसी, और आईसीसी के जो नए अध्यक्ष हैं ये ग्रेग बार्कले बने हैं। और ग्रेग बार्कले किस देश के हैं? दोस्तों ये न्यूजीलैंड देश के हैं। इसी क्रम में नेक्स्ट क्वेश्चन है, आईसीसी के नए सीईओ कौन बने हैं? दोस्तों आईसीसी के नए सीईओ बने हैं जियोफ एलार्डिस, ठीक है। और जियोफ एलार्ड्स जो एलार्डिस जो है ये ऑस्ट्रेलिया देश के हैं। और दोस्तों जियोफ एलार्डिस ने किसका स्थान लिया है? मनु साहनी का। अब दोस्तों आईसीसी की बात हुई है, इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल इसको बोलते हैं और अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद हिंदी में कहा जाता है। ये पूरे वर्ल्ड में क्रिकेट का आयोजन करवाता है, मतलब ये क्रिकेट का एक वर्ल्ड लेवल का बोर्ड है। स्थापना 1909 में की गई थी, दुबई में हेडक्वार्टर है। इसके चेयरमैन है ग्रेग बार्कले। सीईओ कौन है? तो जियोफ एलार्डिस इसके सीईओ है। इसी क्रम में नेक्स्ट क्वेश्चन है, एशियन क्रिकेट काउंसिल यानी कि एसीसी के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? दोस्तों एसीसी के नए अध्यक्ष जो हैं ये जय शाह बने हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्वविद्यालय अनुदान आयोग यानी कि यूजीसी, तो यूजीसी के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? दोस्तों एम जगदीश कुमार जो हैं ये यूजीसी के न्यू चेयरमैन बने हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, रक्षा खुफिया एजेंसी के नए प्रमुख कौन बने हैं? दोस्तों रक्षा खुफिया एजेंसी के नए प्रमुख जो हैं ये जी ए वी रेड्डी बने हैं। कौन बने हैं? जी ए वी रेड्डी बने हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन, भारतीय पर्यटन विकास निगम के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? दोस्तों भारतीय पर्यटन विकास निगम के जो नए अध्यक्ष हैं ये संबित पात्रा बने हैं। डी ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना के नए सीईओ कौन बने हैं? दोस्तों रितेश चौहान जो हैं ये प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना के नए सीईओ बने हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, राष्ट्रीय बाल अधिकार संरक्षण आयोग के फिर से अध्यक्ष कौन बन गए हैं? दोस्तों राष्ट्रीय बाल अधिकार संरक्षण आयोग के फिर से अध्यक्ष जो हैं ये प्रियंक कानून गो बन गए हैं। सी ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, भारतीय विमानपत्तन प्राधिकरण यानी कि एएआई के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? दोस्तों भारतीय विमानपत्तन प्राधिकरण यानी कि एएआई और इसके जो न्यू चेयरमैन हैं ये संजीव कुमार बने हैं, ठीक है। और दोस्तों एएआई का फुल फॉर्म क्या होता है? तो इसका फुल फॉर्म होता है एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया, भारतीय विमानपत्तन प्राधिकरण हिंदी में इसको हम बोलते हैं। और एएआई जो है ये भारत के सभी एयरपोर्ट को रेगुलेट करता है। इसकी स्थापना उन्नीस सौ पंचानवे, हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, किसे सीमा सड़क संगठन का महानिदेशक बनाया गया है? दोस्तों सीमा सड़क संगठन का महानिदेशक जो है ये लेफ्टिनेंट जनरल राजीव चौधरी को बनाया गया है। तो सी ऑप्शन सही हो जाएगा।
और दोस्तों यदि हम बात करें कि इन्होंने किसको रिप्लेस किया है, तो इन्होंने जनरल हरपाल सिंह को रिप्लेस किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नीति आयोग के वर्तमान में उपाध्यक्ष कौन है? दोस्तों वर्तमान में नीति आयोग के उपाध्यक्ष जो हैं ये है राजीव कुमार, सी ऑप्शन सही हो जाएगा। अच्छा, ये तो हमने बात करी नीति आयोग के वर्तमान उपाध्यक्ष की। यदि मैं आपसे पूछूं कि नीति आयोग के प्रथम अध्यक्ष कौन थे, तब आप क्या कहेंगे? दोस्तों अरविंद पनगड़िया जो हैं ये नीति आयोग के प्रथम उपाध्यक्ष थे। और दोस्तों दूसरा आपको याद रखना है कि नीति आयोग के अध्यक्ष कौन होते हैं, तो जो तत्कालीन प्रधानमंत्री होते हैं ये नीति आयोग के अध्यक्ष होते हैं। तो प्रेजेंट टाइम पे नीति आयोग के अध्यक्ष कौन है, कमेंट सेक्शन में कमेंट करें आप। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, नीति आयोग के वर्तमान में सीईओ कौन है? दोस्तों नीति आयोग के वर्तमान में सीईओ जो है ये है अमिताभ कांत है, ए ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। अच्छा, यदि मैं आपसे पूछूं कि नीति आयोग के प्रथम सीईओ कौन थे, ये क्वेश्चन एक बार रेलवे में पूछा गया था और 90% स्टूडेंट इस क्वेश्चन को गलत करते करके आए थे। देखिए दोस्तों, जो सिंधु श्री खुल्लर हैं, ठीक है, सिंधु श्री खुल्लर जो हैं ये नीति आयोग के पहले सीईओ बनाए गए थे। अब दोस्तों यहाँ पर बार बार नीति आयोग की बात हो रही है, तो नीति आयोग का फुल फॉर्म क्या होता है? National Institute for Transforming India, Hindi में इसको भारतीय राष्ट्रीय भारत परिवर्तन संस्थान कहते हैं। नीति आयोग की स्थापना योजना आयोग के स्थान पर की गई थी 1 जनवरी 2015 को। इसका हेडक्वार्टर नई दिल्ली में है और यह एक गैर संवैधानिक संस्था है, ठीक है। इसको भारत सरकार का थिंक टैंक कहा जाता है। और दोस्तों तत्कालीन प्रधानमंत्री जो हैं वो नीति आयोग के अध्यक्ष होते हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, रेलवे सुरक्षा बल सेवा यानी कि आरपीएफएस के नए महानिदेशक कौन बने हैं? दोस्तों आरपीएफएस के नए महानिदेशक जो हैं ये संजय चंद्र बने हैं, ए ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, सेल की पहली महिला अध्यक्ष कौन बनी है? दोस्तों सेल की पहली महिला अध्यक्ष जो हैं ये सोमा मंडल बनी है। अब दोस्तों सोमा मंडल की बात करें तो इन्होंने अनिल कुमार चौधरी का स्थान लिया है। अब सेल की बात हुई है तो steel authority of India limited इसका फुल फॉर्म होता है। उन्नीस सौ चौवन में स्थापना, हेडक्वार्टर नई दिल्ली, अध्यक्ष कौन है? सोमा मंडल। और दोस्तों सेल जो है ये भारत की सबसे बड़ी सरकारी कंपनियों में से एक है और इसको महारत्न कंपनी का दर्जा कब दिया गया था? 2010 में इसको महारत्न कंपनी का दर्जा दिया गया था। दोस्तों यहाँ पर हमने 117 क्वेश्चन को डिस्कस किया है और दोस्तों सभी क्वेश्चन को हमने बिल्कुल डिटेल में विथ एक्स्ट्रा फैक्ट के साथ में डिस्कस किया। यदि आप चाहें इसी प्रकार से डिटेल में पढ़ना तो हमारी ई बुक को डाउनलोड कर सकते हैं। ई बुक की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। और आप लोग ईमानदारी से कमेंट करके एक बात बताओ कि लास्ट तक वीडियो किस किस ने देखा, क्योंकि इतना लंबा वीडियो और डिटेल वीडियो बनाने में मेहनत लगती है। यदि लोग कमेंट करके बताएंगे कि मैं लास्ट तक बना रहा वीडियो में, तो ही मैं इस प्रकार का नया और लेंदी और डिटेल वीडियो बनाऊंगा, ठीक है। बाकी के जैसे सब बनाते हैं कि क्वेश्चन पढ़ो, ऐसा क्वेश्चन पढ़ दिया कि सेल की पहली महिला अध्यक्ष कौन बनी, आंसर बता दिया, आगे बढ़ गए, ठीक है। इस प्रकार से पढ़ाना चाहते हैं तो सब पढ़ाते हैं, मैं भी पढ़ा दूंगा, लेकिन कुछ अलग करना है, कॉन्सेप्ट क्लियर करना है तो एग्जाम क्लियर होगा, ठीक है। कॉन्सेप्ट क्लियर तभी होंगे जब आप चीज़ों को डिटेल में पढ़ेंगे। तो कमेंट करके हमें ये ज़रूर बताएं कि किसने वीडियो को लास्ट तक देखा। अब नेक्स्ट एंड लास्ट क्वेश्चन आपके लिए चैलेंजिंग क्वेश्चन है जो कि हम अपने प्रीवियस वीडियो से पूछते हैं। इसका आंसर आपको कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताना है। हमने प्रीवियस वीडियो में क्वेश्चन पूछा था दी कश्मीर फाइल्स जो मूवी अभी हाल ही में लॉन्च हुई है, ठीक है, और ये काफ़ी ज़्यादा चर्चाओं में है, तो इसके डायरेक्टर कौन है, ठीक है, ये आपको बताना है। और दी कश्मीर फाइल्स के बारे में यदि आपको डिटेल पता है कि तो डिटेल भी लिख सकते हैं। तो थैंक यू दोस्तों, वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आपको वीडियो कैसा लगा ईमानदारी से कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताएं। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर करें। जो न्यू स्टूडेंट हैं वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन दबा लें ताकि जब भी मैं कोई नया और लेटेस्ट वीडियो डालूँ तो उसका नोटिफिकेशन मिल सके, आप हमारे वीडियो सबसे पहले देख सकें। और दोस्तों इसी प्रकार की इंपॉर्टेंट वीडियो देखने के लिए, टॉपिक वाइज वीडियो देखने के लिए हमारी प्लेलिस्ट को विजिट करें। और दोस्तों मंथली वाइज वीडियो भी देख सकते हैं आप, ठीक है। और वेरी वेरी इंपॉर्टेंट तीन हमारी प्लेलिस्ट हैं, एक टॉपिक वाइज करंट अफेयर्स, दूसरी मंथली वाइज करंट अफेयर्स और तीसरा very very important current affairs. तो तीनों प्लेलिस्ट को आप विजिट कर सकते हैं। तो थैंक यू दोस्तों, राम राम, दुआ सलाम। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम, भारत माता की जय।